नमस्कर दोस्तों स्वागा थे आपका फार्मरोक्स की यूटूब एज़िकुस्टेन चनल में आज की उडियो लेक्चर भी हम डेटेल में स्टेडी करेंगे सभी प्रकार के पेंकिलर्स के बारे में और एक ही वीडियो के अंदर हम सभी पेंकिलर्स को कवर करेंगे और जाने से समझे के आपको सिखना है बहुत सारी दवायों के बारे में बीमारियों के बारे में तो आप मेडिसिन कोर्स को जोइन कर सकते हैं फार्मरोक्स के अब उपर तो ये कोर्स को जोइन करने के लिए आप आप में वाट्सअप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल जिसको हम analgesic कहते हैं और यह दवायों के पास दो तरह की properties रहती है कि एक anti-inflammatory property भी रहती है और analgesic property रहती है कि जिसके करण यह medicines क्या करती है दर्द भी कम करती है और सूजन भी कम करती है और especially non-steroidal anti-inflammatory drugs की category के अंदर सबसे ज्यादा जो include होते हैं तो उनके use हम देखे तो सबसे पहले जो सभी तरह की जो दर्द होते है body के अंदर उनको ठीक करने के लिए use के जाते है कि या पी जो आप diagram में दिख रहे कि चाहे आपको garden के पास दर्द हो रहा है back pain हो रही आपको shoulder में pain हो रहा है, spinal में आपको pain हो रहा है तो सभी तरह के दर्द को यह ठीक करती हैं उसी तरह से जो सभी तरह के headache होते है सीरदरद वगए जो होते है उनका ही यह use की जाते हैं किसी को mygrained का problem है cluster type का headache होता है और tension type डाप का headache होता है या फिर sinus type का होता है तो सभी को ठीक करने में ये medications prescribed की जा सकती है arthritis के जो हम condition कहते है या फिर osteoarthritis के जिसके अंदर mainly joint जो है वो हमारे प्रबावित होते है वहाँ पे सूजन आ जाती है और उसके करन हमें दर्द होता है तो ये conditions को भी ठीक करने के लिए हम use करते है फिर जो tooth pain होता है दात में दर्द होता है फिर muscles के अंदर जो दर्द होता है muscles pain करते है जो हम कहते हैं कि जो mass patient में जो खिचा होती है और उसके करन जो दर्द होता है उसको भी ये दवाया ठीक करती है heel pain मतलब कि जो AD में दर्द होता है तो वहाँ पे भी काफी useful सा भीत होती कि जहाँ पे दर्द और सूजन को कम करके काफी relief देती है हमें फिर जो सूजन हो जाती है पेरों में उसके लिए भी हम उसको use कर सकते हैं फिर जो menstrual cycle के दौरान जो menstrual period के दर्ण जो दर्द होता है तो उसमें भी ये दर्वाईय योस की जा सकती है periods के दर्ण होने वाले pain को कम करने के लिए एंकलाइजिंग जो spondylitis की जो condition है कि especially healthy spine के compare में आप यहाँ पे diagram में देखोगे तो bamboo spine के condition produce होती है तो उसको ठीक करने के लिए भी ये दवाईय योस की जाती है और आखिर में हम देखे तो जो inflammation हो जोता है joint के अंदर और उसके करन जो दर्द होता है तो उसको भी ठीक करता है ये दवाईया तो उसके हम अलग-अलग examples देखते है कौन से अलग-अलग options हमारे पास available है pain killer में तो सबसे पहला option available है वो है paracetamol तो paracetamol क्या है तो एक non-steroidal anti-inflammatory drug के साथ और साथ ये NL जैसे के एन anti-piratic action है उसके पास तो उसके करन क्या करता है कि ये बुखार में तो use होती है पर साथ उसाथ दर्द को भी ये दवाई जो वो कम करती है तो उसके 650 mg, 500 mg के tablets भी available है और उसका IV fluid भी available होता है कि जब भी आप उसको use करते डायरेक्ली IV में भी ये patient को लगाई जा सकती है dose के हम बात करें तो 0.5 से लेकर 1 gram जितना होता है और ये dose जो दिन में तीन बार जो वो patient receive कर सकते है पर ध्यान ये रखना है कि maximum dose जो वो 4 gram से ज्यादा नहीं होना चाहिए because लंबे समय तक higher dose लिने से आपके liver के उपर असर हो सकती है kidneys के उपर असर हो सकती है और पेट में ulcer वगेरा भी हो सकता है दूसरा popular painkiller का option हम देखे तो वो है ibuprofen है कि जिसके 400 mg के tablet available हो दिया खास कर और ये tablet जो दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार या फिर दिन में तीन बार भी patient जो ले सकते है तीसरा option यहाँ पर हम देखे तो वो है acyclofenac का यहाँ पर हम उसके tablets देख रहे है 100 mg के strength में तो इसका dose यह रहता है कि 100 mg दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार जो वो ली जा सकती है फिर उसके injection का भी option लेता है same dose में injection भी patient को लगाया जा सकता है पर ये injection specially उसके direction आपको अच्छे से read करनी चाहिए कि यहाँ पर जो लिखा है कि यह injection सिर्फ और सिर्फ इंट्रा मस्कुलर यूस के लिए है तो proper ध्यान रखना होता है और label अच्छे से read करना होता है चोथा एक popular pain clear हम देखे तो वो है diclofenic तो diclofenic का यहाँ पर एक marketed formulation आप देख रहे हैं डाइकलोरान करके तो 50 mg के strength में यह tablet available है तो यह tablet दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार जो वो patient ले सकते हैं इसवी का injection का भी option available है कि डाइगना पर करके जो एक famous injection है आपको सभी को पता होगा इसका detail वीडियो भी फार्मारोक्स की channel पे available है तो 75 mg पर ml के हिसाब से यह injection available होता है और यह एक injection per day के हिसाब से लगा जाता है अलग-अलग roots से लगा जा सकता है का IV bolus से भी लगा जा सकता है IV infusion से लगा जा सकता है और muscles में भी उसको जो है वो लगा जा सकता है 5 वो option हमारे पास बनता है वो है aspirin का कि जिसका dose रहता है 3 से लेकर 5 ग्राम जितना रहता है per day के इसाब से और यह specially 325 mg के strength की tablet यूज की जाती है कि जब भी आपको उसको pain killer के तौर पर यूज करना है तो 325 mg के tablets market में available है next option हम देखे तो naproxin का है तो उसका 250 mg में tablet available होता है 500 mg में भी available होता है और उसका dose की हम बात करे तो 250 mg दिन में 2 बार या फिर दिन में 3 बार जो पेसंट ले सकता है पगर आपको सिर्फ एक ही बार लेनी है तो उसका दूसरा option available है sustain release tablet का कि यह जो 750 mg की sustain release tablet होते है वो सिर्फ और सिर्फ दिन में एक ही बार लेना होता है कि जो सभी तरह के pain को कम करता है और migraine में भी यह काफी ज़्यादा effective साभित होता है next option है वो है pyroxy cam का है तो pyroxy cam का एक marketed formula आप यहाँ पे देख सकते है dolonext dt करके कि जिसका dose रहता है 20 mg दिन में एक ही बार लेना होता है तो समझे कि यह dt tablet आप लेते है dispersible tablet मनले कि पानी के glass के अंदर पानी लेना होता है और फिर यह tablet का आपको अंदर डालनी होती है अच्छे से वो tablet पानी में dissolve हो जाए तो वो solution जो आपको पीना होता है फिर इसी का injection का भी option मिल जाता है कि 40 mg जी रहता है 2 ml के अंदर मनलब कि 1 ml समझे के patient को लगाया जाता है तो उसके अंदर 20 mg जितनी drug रहती है तो यह injection जो specially intramuscularly ही लगाया जाता है आठ वो option बनता है वो है maloxicam का कि जिसके 15 mg के tablet जो market में available होती है और इसका dose रहता है 7.5 से लेकर 15 mg दिन में एक बार जिए वो patient ले सकते है 9th option है वो है taloxicam का कि जो 20 mg के tablets मार्केट में available होती है और उसका dose रहता है 20 mg दिन में एक ही बार वनलब कि यह जो tablet है वो सिर्फो सिर्फ दिन में एक ही बार जिए वो use की जाती है next option है वो है itoric oxib का तो इसके दो तरीके के tablet available होता है 60 mg और 120 mg और dose के हम बात करें तो range में है 60 list किसे लेकर 120 mg per day जितना उसका dose रहता है हमला कि एक ही बार आपको इतना dose लेना होता है तो मालो यह 60 mg के आप tablet ले रहे हैं तो वो दिन में एक या फिर दिन में दो बार ले सकते हैं पर कोई 120 mg के tablet use कर रहा है तो वो tablet सिर्फ और सिर्फ दिन में एक ही बार जो हो लेनी होती है next option वो है paracoxib का रहता है तो जिसका injection जो खासकर market में available है तो यहाँ पे फाइजर का famous marketed formulation हम यहाँ पे देख सकते हैं और dynastate करके तो वो muscles में भी लगाया जा सकता है vein में भी लगाया सकता है IEM and IV दोनों तरीके से यह injection लगता है और maximum 80 mg जितना dose जीव पेशन receive करते हैं पूरे दिन में पर ध्यान ही रखना है कि divided dose में दिना होता है कि 40 mg एक बार और 40 mg दूसरी बार और दो dose के बीच में at least 8 या 10 गंटे का time interval रखना यहाँ पर जरूरी बनता है next यह वो है salic oxyb, तो salic oxyb का हम dose देखें, तो 100 से लेकर 200 mg BD जाता है, लोकि दिन में दो बार पेशन जो है वो 200 mg के tablet यूज़ कर सकता है next action है, वो है keto roll एक का option है, तो keto roll के DT tablet भी आते हैं dispersible tablet की, जैसे अभी मैंने आपको dolo next का समझाया, उसी तरह से यह tablet साथी है, और उसका जो dose के हम बात करें, तो 10 से लेकर 20 mg जितना dose patient हर 6 गंटे पे ले सकते हैं, और maximum per day का जो dose है, वो 20 mg से ज्यादा जो वो नहीं होना चाहिए, तो इसके injection का भी option available रहता है यहापे आप देख सकते हैं, कि doctor ladies laboratory उसके tablet भी बनाते हैं as well as उसके injections भी design करती हैं, तो keto roll का यहापे injection की जिसके अंदर 30 mg जितनी medication है 1 ml के जो यह injection रहता है, उसके अंदर 30 mg जितनी drug रहती है तो यह जो आप ampule देख रहे हैं, उसके अंदर 30 mg जितना drug रहता है तो यह खास आपको अच्छे से याद रखना है और यह जो injection वो specially आप यहापे देखो तो intramuscular IV दोनों तरीके से लगता है, पर जब IV में लगाया जाता है तो proper dilution करना जो जरूरी बनता है next option हम बनता है वो है हमारे पास वो है itodolac का 400 mg के tablets available होती है और यह tablet जो दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार जो पेशन ले सकते हैं फिर ketoprofen का भी यहाप एक option बनता है तो ketoprofen हमें से खास कर combination में आता है थायो कॉल्चिको साइड के साथ और यह special हम देखे तो जो mass special में खिचा हो जाते है और उसके करन जो दर्द होते है उसमें सबसे ज़्यादा यह medication जो है वो यूस की जाते हैं जिसका dose रहता है 50 से लेकर 100 mg दिन में 2 बार या फिर दिन में तीन बार के हिसाब से ले सकते है 16 वाला जो next option अवेलेबल है हमेरे पास वो है प्लूर्बी प्रोफेन के जो टाबलेट साथ है 100 mg के तो इसके dose के हम बात करें तो 50 mg दिन में 2 या फिर तीन बार उसका जो है वो dose रहता है तो इसके gel भी अवेलेबल होती है पेन रिलिव जेल के तोरबे 5% की ये जेल अवेलेबल है ब्रूस जेल करके या पे आप उसका मार्केटर फॉर्मिलेशन देख रहे हैं कि जो दिन में 2 या 3 बार जहां पे दर्द हो रहा है वहाँ पे लगा सकते हैं फिर उसके eye drops भी अवेलेबल है कि जो आप ophthalmologist या फिर जो eye specialist होते उनके advice के according to ये eye drops जो वो use किया जाते हैं फिर next option हम देखे तो वो है mefenamic acid का option है पेन गिलर्स के अंदर कि जिसका dose है 250 से लेकर 500 mg दिन में 3 बार तो ये समझे कि 500 mg के tablet को use करता है तो दिन में दो बार जो वो ले सकता है फिर दिन में 3 बार भी ले सकता है पर high dose में लेनी की ज़रूत नहीं रहती खासकर आप एक बार भी ये tablet लेते हैं तो भी आपको पूरा दिन जो वो दर्द मेसेज़ वो राहत मिलती है फिर next option है nemosilide का तो ये option तब भी यूज किया जाता है कि जब आगे के जितने भी painkillers ट्राइ कर रहे हैं फिर भी आपको ठीक नहीं हो रहा तो फिर ये option यूज किया जाता है बिकास उसके side effects वगरा काफी ज़्यादा होते है और इसके एक warning भी रहती है कि आपका liver खराब कर सकती है फिर पेट में अलसर वगरा ये medication करवा सकती है तो dose 100 mg दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार यूज कर सकते है पर proper ध्यान रखना है कि ये medication 7 या 10 दिन से ज़्यादा आपको use नहीं करनी होती है उसी तरह से एक और medication ऐसी है कि जिसके side effects बहुत ज़्यादा है pain killers के अंदर वो है नबू मुटेन की जो tablet साथ है तो उसका ये दो marketed formula आप देख सेखे नबू flame करके है और दिसरी nilitis करके है कि जिसका dose रहता है 500 mg दिन में एक ही बार लेना पर इसकी भी काफी ज़्यादा side effect है जैसे हमने बात की निमेश उलाड की है ऐसे ये भी बहुत सारे side effects करता है फिर ये काफी अच्छा है और combination रहता है आपके लिए pain killers के अंदर के paracetamol भी आ जाता है प्रोपाई फीनाजोन का option रहता है और caffeine का उप्सन रहता है और ये medication के हम dose की बात करें तो 300 से लेकर 600 mg दिन में 3 बार जे वो patient ले सकते है पर उसका combination आप देखोगे तो अच्छे से आपको पता चलगा कि इसके अंदर paracetamol 300 mg आती है प्रोपाई फीनाजोन जे वो 150 mg रहता है और caffeine रहता है 50 mg जितना कि जिसके manufacture के हम बात करें तो जगत फार्मा जो उसके manufacture है फिर seridone भी याप प्रोपाई फीनाजोन ही एक salt content रहता है next option available है painkillers के अंदर वो है neafodol के जो tablet साता है कि जिसके अंदर nifoparm करके main salt content है तो nifoparm उसके अंदर रहता है 30 mg जितना और combination में paracetamol 325 जितना रहता है और dose के हम बात करें nifoparm का तो 30 से लेकर 60 mg दिन में 2 या फिर दिन में 3 बार जिए वो patient ले सकते हैं इसी के injection का भी option available है कि nifoparm का यहाँ पे injection देख रहे है कि 20 mg 2 ml के अंदर बलागे समझे कि 1 ml जितना समझे के patient को लगाया जाता है तो उसके अंदर 10 mg जितनी drug रहती है और यह intramuscularly सिर्फ यूज किया जाता है और हर 6 गंटे पे 20 mg जितना dose जिए वो patient receive कर सकता है next option है वो है उसके जो eye drops आते है निपा फेनेक के तो यह भी एक दर्द निवारक के तोर भी यूज के जाता है तो उसको कम करने के लिए आइड्रॉफ स्प्रिस्क्राइब की जाता है जिसका dose बनता है एक से लिकर 2 gram एक या दो drop ही आपको डालने होते है ग्राम में नहीं या फिर दिन में 2 बार जो पेसंट यूज कर सकते है फिर next option है वो है इंडो मिथासिन का पर ये option तब भी यूज के जाता है कि आगे के जो 23 options काम नहीं कर रहे तो उसी वक्त ये यूज के जाता है बिकाज उसके करन जो heart attack का risk जो सबसे ज़्यादा बढ़ सकते है उसका dose रहता है 25 से लेकर पचास मिलेग्राम दिन में 2 या फिर दिन में तीन बार पेसंट यूज कर सकते हैं अब बात करते हैं उनके side effects सबसे पहले side effects होती है वो स्कीन के उपर रैसिस बन सकते हैं तो ये खास ध्यान रखना है कि अगर किसी को allergy है non-steroidal anti-inflammatory drugs की तो इसको use ना करें blood pressure increase करवा सकते हैं इसके लिए heart patient में use ना करें acid का production जो आपके सर्वे में बढ़ा सकती है तो ये खास आपको ध्यान रखना है उसके कुछ common side effect हम देखे तो सीने में जलन जैसा हो सकता है heartburn, stomach pain हो सकता है constipation, gase, vasya, vomiting और diarrhea जैसे side effect ये जो कर सकती है warnings के हम बात करें तो किसी को allergy है ये दवा योग कि तो उसको use ना करें second liver के patient है या फिर fatty liver का patient है वो भी use ना करें और समझे कि आपका liver healthy है तो भी लंबे समय तक उसको use नहीं करनी चाहिए because ये medication long समय तक लेने से hepatic diseases हो सकते है आपके liver के उपर असर कर सकती है तो ये दियान रखना है जो kidneys के patient है उनको भी use नहीं करनी है पैप्टिकल सर में भी use नहीं करना है उसको उसी तरह से जो heart disease के जो patient है तो वीडियो को जरूर से share करें और हमें support करें और medicine course को join करने के लिए आप हमें whatsapp कर सकते हैं या फिर हमारी mobile application को download कर सकते हैं link description box में मिल जाएगी good luck and all the best